Omji नमस्कार। इस वीडियो में इन्फ्लुएंजा sardi jukam से या Pitti Garmi से बेचैनी आती है, हम कैसे दूर करें, चमत्कारिक घरेलू उपचार बोल रहा हूँ। उबलता हुआ 200 ग्राम पानी में 10 ग्राम अजवाइन डालें, 5 मिनट का बाद उतार ले। प्रत्येक ढाई घंटे के बाद 25-25 ग्राम अर्थात 5-5 चम्मच पिलाने से बेचैनी 24 घंटे में एक दिन में ही दूर हो जाती है, तबीयत अच्छी हो जाती है। अथवा शक्कर की गरम चाशनी आधा कप अर्थात 50 ग्राम पीकर कपड़ा ओढ़कर सो जाने से भी बेचैनी, हड़फुटनी, बदन में दर्द शीघ्र दूर हो जाते हैं। परंतु अपचन, Pitti, धूप, गर्मी के मौसम की बेचैनी होने पर दही की लस्सी में स्वादानुसार भुना हुआ जीरा, संधा नमक मिलाकर तक्रम मठा, जिसे बटर मिल्क भी बोलते हैं, बनाकर पीने से बेचैनी दूर हो जाती है, शरीर में ताजगी और स्फूर्ति आती है। परंतु पानी ज़्यादा पिएं क्योंकि जल ही जीवन है। मुंह बंद रखें, नाक से लंबा सांस ले छोड़ें। पानी कब कैसे पीना चाहिए, क्या परहेज करना चाहिए, क्या खाएं क्या ना खाएं, इन संबंध में मेरा दूसरा वीडियो डिस्क्रिप्शन के नीचे दिया गया है, देख ले। ओम नमस्कार।